हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Bihar ration card डीलर आप कैसे बन सकते हैं। अगर आप डीलर लेना चाहते हैं तो देखिए अगले तीन महीनों में जो है 6000 पदों पर जो है भर्ती होने वाली है Bihar राशन कार्ड डीलर्स की। तो इसके लिए क्या प्रक्रिया होती है, कैसे आप बिहार में डीलरशिप ले सकते हैं और इसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, कैसे अप्लाई करने होते हैं और कैसे हम राशन कार्ड डीलरशिप ले सकते हैं, पूरी प्रक्रिया इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो पे बने रहिए। चलिए उसकी पूरी प्रोसेस के बारे में जानते हैं। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलने वाली है। तो चलिए बात करते हैं छः हज़ार पदों पर जो भर्ती होगी अगले तीन महीने में Bihar राशन कार्ड डीलर की, तो उसके लिए हमें क्या डिटेल्स चाहिए। तो देखिए बात कर लेते हैं Bihar राशन कार्ड डीलरशिप क्या है। देखिए यहाँ पे आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को सरकार की ओर से सस्ते दामों पर जो है खाद्यान्न, चावल और दालें उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने हर गांव और शहरों में अपनी दुकानें खोली हैं, जिसका मकसद गरीब और पिछड़े लोगों को सस्ते दामों पर जो है राशन उपलब्ध कराना होता है। देश में सत्तर से अधिक आबादी गाँवों में रहती है जो आर्थिक रूप से गरीब गरीब और कमजोर हैं। यह सब देखते हुए वे अनाज और चावल नहीं खरीद सकते। सरकार उनकी ओर से सस्ते दामों पर अनाज और चावल उपलब्ध कराती है। तो राशन डीलर को सरकार की तरफ से लाइसेंस जारी कर दिया जाता है, जिसके माध्यम से राशन डीलर खाद्यान्न लाकर राशन कार्ड धारकों के बीच वितरण करते हैं, जिसके लिए राशन डीलर को सरकार की तरफ से अच्छी खासी कमीशन मिलती है। अब बात कर लेते हैं Bihar राशन कार्ड डीलर की सैलरी कितनी होती है। तो देखिए राशन कार्ड डीलर के पास कोई वेतन नहीं मिलती है, उसे केवल कमीशन पे मिलता है। राशन डीलर को जो है सत्तर से अस्सी पैसे प्रति किलो की दर से कमीशन मिलती है। यह आयोग अलग-अलग राज्यों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। इसके अलावा बचा हुआ राशन डीलर को देने से भी कुछ आमदनी हो जाती है। इसलिए डीलर बनने से पहले आपके लिए यह जानना जरूरी है कि राशन डीलर के लिए सैलरी नहीं होती है, सिर्फ उसे कमीशन मिलती है। देखिए अब Bihar राशन डीलरशिप लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी आपके पास होनी चाहिए। तो देखिए आवेदक जो है बिहार के उसी पंचायत का निवासी होना चाहिए जिस पंचायत में बहाली निकली गई है। आवेदक दसवीं पास के साथ साथ कंप्यूटर कोर्स भी होना चाहिए, मैं मतलब उसके एलिजिबिलिटी जो है मैट्रिक के साथ कंप्यूटर कोर्स भी आपको होनी चाहिए। आवेदक का उम्र 18 से ज़्यादा होना चाहिए। आवेदक सरकारी नौकरी, जनप्रतिनिधि या जनप्रतिनिधि के परिवार से नहीं होनी चाहिए। आवेदक के पास जन वितरण प्रणाली दुकान चलाने हेतु अच्छी जगह होनी चाहिए। आवेदक के विरुद्ध न्यायालय में कोई अपराध अपराध पंजीकृत नहीं होनी चाहिए।
आवेदक को पहले से ही राशन दुकान आवंटित नहीं होनी चाहिए। एक परिवार से दो ही लोग आवेदन कर सकते हैं। तो ये देख लिए एलिजिबिलिटी। अब बात कर लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स जो हमें लगेंगी Bihar ration card dealership अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो देखिए, जिले के अंतर्गत पंचायत में आई राशन डीलर की भर्ती का आवेदन पत्र आपको प्रिंट आउट कर लेना है। देखिए, हर जिले की जो है वेबसाइट जो है उस पर आपको जाके नोटिस में देखना होता है, वहाँ पे आवेदन होते हैं तो आवेदन प्रोफॉर्मा को डाउनलोड करके प्रिंट आउट कर लेना है। आवेदक को एड्रेस प्रूफ जैसे कि आधार कार्ड देना होता है। आवेदक का शैक्षणिक योग्यता, मैट्रिक का मार्कशीट और कंप्यूटर का सर्टिफिकेट आपको देनी होती है। आवेदक को निवास प्रमाण पत्र देने होते हैं। आवेदक को आय प्रमाण पत्र देने होंगे और आवेदक का आचरण प्रमाण पत्र देने पड़ेंगे। आवेदक का जाति प्रमाण पत्र चाहिए। आवेदक विकलांग प्रमाण पत्र, अगर आवेदक विकलांग है तो विकलांगता प्रमाण पत्र देना होगा और आवेदक का फोटो यहाँ पे देना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे Bihar राशन डीलर आवेदन कैसे करें। देखिए आपको आवेदन कैसे करना है तो Bihar राशन डीलर में आवेदन करने से पहले आपको यह पता कर लेना होगा कि आपके जिले के अंतर्गत अगर आपके पंचायत में राशन डीलर की भर्ती आई है कि नहीं। अगर आई है तभी तो आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा और ध्यान दीजिएगा, आपके पंचायत में Ration Dealer Bharti 2022 बिहार में आया होगा तभी आप आवेदन करेंगे। किसी और के पंचायत में राशन डीलर बहाली 2022 में आवेदन नहीं कर सकते। तो ध्यान रखना है कि आपके पंचायत में अगर आवेदन है तभी आप आवेदन कर पाएंगे, दूसरे पंचायत में आपको अप्लाई करने की यहाँ पे अनुमति नहीं होगी। आपके ज़िले में राशन डीलर की भर्ती आई है कि नहीं, इसको पता करने के लिए सबसे पहले आपके ज़िले के बनाया गया एनआईसी पोर्टल पे जाना होगा। जो आपका एनआईसी जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उसके एनआईसी पोर्टल पे आपको जाना होगा। तो वहाँ पे जाने के बाद जैसे आप यहाँ पे जाएंगे, आ, उसके ब्राउज़र में नोटिस में आपको जाएंगे और नोटिस में अगर वैकेंसियाँ हैं तो वहाँ से रिक्वायरमेंट चेक कर लेंगे। वहाँ पे जो रिवाइज लेटर वहाँ पे मिलेंगी वो आपको जो है आवेदन का वहाँ से आप विभागीय साइट से वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे प्रोफॉर्मा। पूरी डिटेल्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगी और वहाँ पे अपना उसको निकाल के प्रिंट आउट करके पूरी डॉक्यूमेंट्स के साथ आप अप्लाई करके वहाँ पे जमा कर सकते हैं। यहाँ पे जो प्रोफॉर्मा आप डाउनलोड करेंगे तो देखिए, राशन डीलर बनने के लिए आप जिस पंचायत में आवेदन करना चाहते हैं उसका स्पष्ट रूप से उल्लेख जरूर करें। आवेदन पत्र जो आप डाउनलोड करेंगे उसमें पूछी गई सारी जानकारियों को व्यक्तिगत जानकारी के साथ सावधानी पूर्वक भरेंगे। अपूर्ण अगर आवेदन है जमा करने के परिणाम स्वरूप आपका आवेदन जो है अस्वीकार किया जा सकता है। आवेदन पत्र के साथ सभी जो आवश्यक दस्तावेज आपको जो है संलग्न करना अनिवार्य है। और डीलर बनने के लिए पूरा भरा हुआ आवेदन पत्र अनुमंडल पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास जमा कर दें। राशन डीलर बनने के लिए प्राप्त आवेदनों की जिला स्तरीय चयन समिति द्वारा जांच की जाती है। चयन समिति द्वारा स्क्रूटनी में पात्र पाए गए आवेदकों को राशन डीलर बनने में लाइसेंस जारी कर दिया जाता है। तो ये पूरी डॉक्यूमेंट जो है वेरीफाई करते हैं आपके अनुमंडल पदाधिकारी और आपके मार्क्स बेसिस पे और पूरी डिटेल्स चेक करने के बाद अगर आप सक्षम होते हैं तो आपको जो है लाइसेंस जो है राशन कार्ड के लिए मिल जाती हैं। तो ये पूरी प्रक्रिया होती है अप्लाई करने का और जिसके तहत अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आपको जो है राशन कार्ड डीलर का लाइसेंस आपको मिल जाती है। तो ये वीडियो देख लिए दोस्तों, क्या प्रक्रिया होती है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं अगर आप बिहार में राशन कार्ड डीलर के लिए अप्लाई करते हैं तो इस तरह से आप इसको अप्लाई करके आप जो है डीलरशिप की लाइसेंस ले सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक करना ना भूलिए। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।